हेलो बच्चों, स्वागत है आपका मेक इट इजी के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। तो देखिए बच्चों, आपके जो एग्जाम डेट है वो क्या हो चुकी है, डिक्लेयर हो चुके हैं। तो आई होप कि आप सब लोगों की तैयारी अच्छी चल रही होगी। तो आज हम बात करेंगे, देखिए बच्चों, हम साइंस के आपके जो सिलेबस से रिलेटेड, जिसमें साइंस पूछी जाती है आपके एग्जाम में CBT 1 में, तो उससे रिलेटेड कुछ बातें करेंगे। वैसे तो आप लोगों ने अपना जो कोर्स है वो थ्योरी वगैरह पढ़ के अपने क्या कर दिया होगा, कंप्लीट कर दिया होगा। और अगर हम बात करते हैं उसमें बायो और किसकी फिजिक्स के बारे में आपको जमाल सर बताएंगे। और बायो और केमिस्ट्री की अगर उसके परिप्रेक्ष्य में बात करूं तो उसके कुछ टॉपिक्स, जो टॉपिक्स आपने कवर अप कर लिए हैं, कुछ टॉपिक्स में आप क्या है जो आपके पूरे नहीं हो चुके हैं, तो आपको पहले थ्योरी पढ़नी है, उसके बाद आपको एमसीक्यूज वगैरह लगाने हैं और आपको अपना मूल्यांकन करना है। क्या करना है आपको, वो चीज़ें पहले थ्योरी से। दूसरा जो टॉपिक है, जो दूसरा जो टॉपिक है इसमें आपसे सबसे most important human physiology, human physiology से ह्यूमन फिजियोलॉजी से आपके पास हर बार एक दो क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं, ठीक है। जिस ये ह्यूमन फिजियोलॉजी के अंतर्गत आप बहुत सारी चीजें पढ़ लेते हैं, जिसमें आपका आ जाएगा सर्कुलेटरी सिस्टम हो गया, रेस्पिरेशन सिस्टम हो गया, या फिर एक्सक्रीटरी सिस्टम हो गया, उत्सर्जन तंत्र जो हो गया, आपका स्केलेटन सिस्टम जो कंकाल तंत्र हो गया, आपसे स्केलेटन सिस्टम के अंतर्गत पूछा पूछा जाता है, नंबर ऑफ बोन्स पूछा जाएगा, क्या पूछा जाएगा, नंबर ऑफ बोन्स पूछा जाता है। तो बहुत सारे इससे सवाल बनते हैं। ऐसे ही अदर जो क्या है और टॉपिक की अगर मैं बात करूं आपसे तो जेनेटिक्स, ये जेनेटिक्स ये क्या है, जो जेनेटिक्स है इससे आपसे हर बार एक न एक सवाल जरूर बनता है। तो आपको क्या करना है, मैंने आपसे पहले भी कहा है, आपको क्या करना है, थ्योरेटिकली बहुत अच्छे से पढ़ना है, उसके बाद आप एमसीक्यूज लगाइए। जब आप एमसीक्यूज लगाएंगे तो आपकी वो थ्योरी वहां पे क्या आएगी, काम आएगी। क्या आपसे सवाल बन रहे हैं, आपसे सवाल बन रहे हैं। सबसे मेन इंपॉर्टेंट मैं आपको बता देता हूं, सवाल को कभी भी वो जो क्वेश्चन है, अगर आप क्वेश्चन पढ़ रहे हैं इसको क्या करना है, तसल्ली से पढ़ना है, प्रॉपर पढ़ना है कि आपसे पूछ क्या रहा है, किस चीज के बारे में पूछ रहा है, है ना। किसी भी टाइप के क्या नहीं लेना है, प्रेशर नहीं लेना है। आपको क्या करना है, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना है और उसके बाद क्या करना है, उसके आंसर्स क्या करने लगाने हैं, ठीक है। तो और अदर कुछ और चैप्टर्स के बारे में अगर आपसे बताऊं मैं, तो आपका आता है जिस प्रकार से ह्यूमन फिजियोलॉजी था, तो प्लांट फिजियोलॉजी क्या है, प्लांट फिजियोलॉजी, ठीक है। इससे भी प्लांट फिजियोलॉजी से भी क्या पूछा जाता है आपके एग्जाम में हर बार कोई ना कोई क्वेश्चंस, जैसे प्लांट के क्या पूछे जाएंगे आपसे, प्लांट हार्मोन वगैरह पूछे जाते हैं, बता देगा आपको भाई साइटो का इनमें से कौन सा प्लांट हार्मोन है, या फिर ऐसे पूछ लेगा इनमें से कौन सा प्लांट हार्मोन नहीं, आपके ऑप्शन अगर दिए हुए हैं जिब्रेलिन, ठीक है, ऑक्सिन, जिब्रेलिन वगैरह दिए हैं, तो आपको ये प्लांट हार्मोन, जब आप प्लांट फिजियोलॉजी पढ़ेंगे इसके अंतर्गत आप क्या पढ़ेंगे, प्लांट के बारे में पढ़ेंगे, उसके कौन कौन से पार्ट होते हैं, इन सभी के बारे में आपसे क्या पूछे जाते हैं, क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। और हाँ, एक और अदर टॉपिक देखिए ह्यूमन फिजियोलॉजी के अंदर एक आता है ह्यूमन हेल्थ। ये वैसे तो बहुत कॉमन सा टॉपिक है, human health and disease, human health and disease. देखिए बच्चों इससे क्या होता है, ये क्या है, हमसे रिलेटेड, ह्यूमन से रिलेटेड एक नॉर्मल सा टॉपिक है, लेकिन जब आप इसको पढ़ते हैं तो आपसे बहुत बार, आपसे बहुत बार क्या देखिए इसके अंतर्गत आने वाले जो क्वेश्चंस ये बनते हैं, बिल्कुल बनते हैं, है ना। आपसे डिजीज पूछ ले, पूछ लेगा, वायरस से कौन सी होती है या फिर प्रोटोजोआ से कौन सी होती है, वो सारी डिजीज के बारे में आपसे पूछा जाता है। विटामिन की बात करें, उसकी डिफिशियंसी से कौन कौन सी डिजीज होती है, ये सभी क्वेश्चन देखिए क्वेश्चंस क्या होते हैं, जनरल क्वेश्चंस होते हैं, और आपको ये तभी क्लियर हो पाएंगे जब इनके क्या करेंगे, आप बार बार प्रैक्टिस करेंगे, है ना, बार बार इसके क्या लगाएंगे, एमसीक्यूज लगाएंगे, जितना भी आपने पढ़ा है अब उसको रिवाइज करने का क्या आ गया है, टाइम आ गया है, बहुत कम समय है और उसको क्या कर रहे हैं, थोड़ा रिवाइज अपना टाइम थोड़ा बढ़ा दीजिए और क्या करें, रिवाइज पे मेन ध्यान दें, ठीक है। तो आ, कुछ टॉपिक्स मैंने आपको बताए बायो के, सेल हो गया, ह्यूमन फिजियोलॉजी होगी, आपसे बहुत बार से सवाल बनते हैं, ठीक है। जेनेटिक्स हो गया, प्लांट फिजियोलॉजी, प्लांट फिजियोलॉजी से आपसे एक और दो क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलेंगे। और ह्यूमन हेल्थ, ये क्या है, बेसिक सा, एक बेसिक सा क्या है, आ, इसमें बेसिक सा टॉपिक है, लेकिन इससे आपसे बार बार आपके सवाल, आपके एग्जाम में क्या पूछे जाते हैं बच्चों, बार बार आपसे बहुत सारे क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। और अदर देखिए, और हम कुछ अन्य टॉपिक के बारे में बात करेंगे। टैक्सोनॉमी, जो टैक्सोनॉमी, इससे भी क्या कर लिए जाते हैं आपसे, बहुत सारे सवाल पूछ लिए जाते हैं आपसे। इसका फादर का नाम पूछा जाता है, जैसे टैक्सोनॉमी के अंतर्गत पढ़ते क्या हैं, इसको किसने क्या किया था, ये टैक्सोनॉमी जो वर्ड है इस टैक्सोनॉमी में के अंतर्गत क्या क्या पढ़े, है ना, किसने प्लांट का वर्गीकरण किया था, किसने क्लासिफिकेशन किया था प्लांट्स का, है ना, वो सारी चीजें इनसे आपको जरूर क्या है, आपसे सवाल इससे पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आपको बताया मैंने कुछ, वैसे तो आपकी सारी चीजें कवर अप हो गई होंगी, लेकिन इन टॉपिक को बार बार इनसे बिल्कुल आपसे सवाल बनने वाले हैं और बार बार पूछे जाते हैं। तो आपको क्या करना है, बिल्कुल भी क्या नहीं करना है, थोड़ी सी भी ढिलाई नहीं देनी है। अपनी पढ़ाई को क्या करना है, जो आपकी स्टडी चल रही है उसको क्या करना है, बिल्कुल कंटिन्यू रखना है, डिसिप्लिन वाइज रखना है और आपसे सारे एमसीक्यूज बिल्कुल लगेंगे, ठीक है। तो वैसे ही अगर मैं बात करूं, देखिए देखिए बच्चों केमिस्ट्री की, केमिस्ट्री क्या होता है, अगर मैं केमिस्ट्री में बात करूं तो केमिस्ट्री के क्या है, केमिस्ट्री के भी अपने कुछ क्या है बेसिक टॉपिक है जिनसे जिनसे आप जिनके बारे में आपसे बार बार सवाल पूछे जाते हैं, है ना। क्या होता है, इनसे बार बार क्या पूछे जाते हैं, सवाल पूछे जाते हैं जो बेसिक टॉपिक। वैसे तो आपने केमिस्ट्री के भी बहुत सारी चीजें क्या कर दी होंगी, पूरी कर दी होंगी, लेकिन देखिए अगर मैं बात करूं सबसे मेन इंपॉर्टेंट है पीरियोडिक टेबल, पीरियोडिक टेबल या पीरियोडिक क्लासिफिकेशन, ठीक है। पीरियोडिक टेबल, इसके बारे में क्या होता है आपसे, अगर आपने ये पीरियोडिक टेबल क्या की है, अच्छे से पढ़ी है, तो आपसे बहुत सारे सवाल, बहुत सारे सवाल क्या हो जाएंगे आपके इस पीरियोडिक टेबल से ही बन जाएंगे। आपसे पूछ लेता है किसकी नेगेटिविटी जाता है, अप से डाउन जाते हुए, है ना, लेफ्ट से राइट जाते हुए, किसमें क्या होता है इलेक्ट्रॉन किस तरह से वर्क करेंगे, उनकी इलेक्ट्रो जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होगी बढ़ेगी या घटेगी, ये सारी चीजें इनसे, इसमें इस पीरियोडिक टेबल से आपसे अगर आपने ये पीरियोडिक टेबल अच्छे से पढ़ ली तो आपको लगभग आधी केमिस्ट्री तो समझ में आ जाएगी। क्या जाएगी, आधी केमिस्ट्री समझ में आ जाएगी। इससे बनने वाले सवाल पीरियोडिक टेबल से पूछता है कि कौन से इसमें कॉलम कितने हैं, रो कितने हैं, ये सारी चीजें देख पढ़नी है। उसके बाद कौन डी ग्रुप में है, कौन एस ग्रुप में है, कौन जो नोबल गैसेज है वो कौन सी है, हैलोजन जितने भी आते हैं कौन कौन से उसमें आते हैं, इन सब की ये क्या है मेन आपसे पूछे जाते हैं। तो आपको केमिस्ट्री में सबसे पहले ये पीरियोडिक टेबल और पीरियोडिक क्लासिफिकेशन जो है ये क्या करना है, बहुत अच्छे से पढ़ना है। आपको इसको पढ़ने के पश्चात ये पता चलेगा मेटल कहाँ रहते हैं, नॉन मेटल कहाँ पे होंगे, अलॉय कहाँ पे होंगे, ये सारी चीजें क्या होंगी आपकी क्लियर हो जाएंगी। और जब इसको पढ़ने के बाद आप जो एमसीक्यूज लगाएंगे तो वो एमसीक्यूज क्या आपसे बन पा रहे हैं, किस तरह से पूछे जा रहे हैं, ये भी आपको समझ हो जाएगी फिर, है ना। और अगला अगला जो टॉपिक है सबसे general topic, acid base and salt. Acid base and salt, आपसे हर बार कुछ ना कुछ इस टॉपिक से क्या पूछा जाता है, हर बार कुछ ना कुछ इस टॉपिक से पूछा जाता है। हम इसको कैसे कहें कि क्या है, एसिड है, कैसे कहें कि बेस है, या फिर किसको मिला के सॉल्ट बनेगा, है ना। ये सारी चीजें इसके अंतर्गत आप क्या पढ़ेंगे, एसिड बेस एंड सॉल्ट के बारे में पूरा पढ़ेंगे। जैसे सिट्रिक एसिड कहां पाया जाता है, या फिर विनेगर में कौन सा एसिड पाया जाता है, ये सारी चीजें आपकी यहां से कवर अप हो जाएंगी। तो आपने ये जो बेसिक जिनको मैं बता रहा हूं आपको, बेसिक से क्या है टॉपिक है, लेकिन आपने यहां भी क्या नहीं करना है, एक भी नंबर यहां मिस नहीं करना है। आपको जो भी आता है, जो भी चीजें होती है इसके अंतर्गत, जब भी आप थ्योरी पढ़ेंगे तो उस थ्योरी को क्या करना है, अच्छे से समझना है, उसके पश्चात ही उसके क्या लगाने हैं, एमसीक्यूज लगाने हैं, ठीक है। उसके बाद वैलेंसी, वैलेंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन, इससे आपसे क्या पूछे जाते हैं, हर बार आपसे क्या पूछे जाते हैं, क्वेश्चंस वैलेंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन से पूछे जाते हैं। एटॉमिक स्ट्रक्चर, ये क्या है, एटॉमिक स्ट्रक्चर, इससे भी आपसे बार बार सवाल पूछे जाते हैं। बार बार क्या पूछे जाते हैं, बार बार इससे क्या आपसे क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, किससे, एटॉमिक स्ट्रक्चर से पूछ लिए जाते हैं, है ना। उसके बाद देखिए और क्या होता है, और आपसे देखिए जो जनरल पूछे जाते हैं, state of matters, state of matter, ठीक है। ये आपको क्या करने हैं, केमिस्ट्री के ये सारे टॉपिक आपको क्या करने हैं, क्लियर करने हैं, बार बार रिवाइज करने हैं। अपने मूल्यांकन के लिए मैं दोबारा बता दूं आपको क्या करने हैं, इसके एमसीक्यूज लगाने हैं कि आपसे बन पा रहे हैं, अगर नहीं बनते तो दोबारा एक बारी थ्योरी की तरफ चले जाओ, थ्योरी अच्छे से पढ़ लो, उसके पश्चात ही क्या लगाओ आप, एमसीक्यूज वगैरह लगाएं, ठीक है। जब एमसीक्यूज लगाएंगे तो आपसे, जब आप एक बारी थ्योरी अच्छे से पढ़ लेंगे तो आपसे एमसीक्यूज सॉल्व होने शुरू हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, एमसीक्यूज आपसे सॉल्व होने शुरू हो जाएंगे। लेकिन लेकिन क्या है, इसका जो मेन डिसिप्लिन मैंने आपको बताया, आपको रिवाइज जरूर करना है। रिवाइज क्या करना है, जरूर करना है, ठीक है। उसके बाद देखिए बच्चों, आपसे एक और टॉपिक है इसमें जो जनरल सा टॉपिक है, chemistry in daily life. Chemistry in daily life, डेली लाइफ, ठीक है। इस टॉपिक से, इस टॉपिक से आपसे बार-बार आपकी जो डेली लाइफ में केमिस्ट्री क्या महत्व रखती है, डेली लाइफ में जो केमिस्ट्री में आप क्या प्रयोग करते हैं उससे रिलेटेड चीज़ों को किस तरह से, सोप वगैरह, डिटर्जेंट्स वगैरह, वो सारी चीज़ें इनसे क्या बनते हैं आपसे, बिल्कुल इस वाले चैप्टर से आपसे क्या बनते हैं, बिल्कुल सवाल बनते हैं किससे, केमिस्ट्री इन डेली लाइफ। तो आपको क्या करना है, इन सभी की थ्योरी एक बार बहुत अच्छे तरीके से क्या कर लेनी है, पढ़ लेनी है, ठीक है। तो ये जितने सारी टॉपिक है इसमें वैसे क्या है पूरी एक लिस्ट है इसकी, लेकिन आपको ये टॉपिक बिल्कुल भी नहीं छोड़ने हैं। क्या नहीं छोड़ने हैं, बिल्कुल भी नहीं छोड़ने। इनको क्या करना है, बार बार आपको रिवाइज करना है और क्या करना है, बिल्कुल भी इनको क्या नहीं करना है, इनके एमसीक्यूज वगैरह लगवाने हैं आपको। उसके बाद देखिए इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, आपको ये चैप्टर भी इसमें देखने को मिलेगा, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, ठीक है। जो सेल वगैरह है जैसे वोल्टिक सेल वगैरह, ये आपसे बहुत बार पूछ ले जाते हैं, ठीक है। इसका भी आपने क्या रखना है, जरूर ध्यान रखना है। तो केमिस्ट्री में कुछ टॉपिक जो मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक की अगर मैं बात करूं, वैसे तो सारे इंपॉर्टेंट है, लेकिन इनको आपने बिल्कुल भी मिस नहीं करना है, बिल्कुल भी क्या नहीं करना है, मिस नहीं करना है। बाकी की सारी स्ट्रेटेजी क्या करेंगे हम बनाएंगे आगे, आपसे एमसीक्यूज वगैरह के क्या करेंगे, आ, आपके एमसीक्यूज वगैरह लगाएंगे, ठीक है। तो इसके बाद देखिए बच्चों, इस तरह से आपको क्या करनी है, एक डिसिप्लिन के हिसाब से क्या करना है, आपको तैयारी करनी है और आप ज़रूर इसमें क्या पर क्या हो जाएंगे, सक्सेसफुल हो जाएंगे, ठीक है बच्चों। बाकी, आ, आगे बताएंगे आपको, तब तक के लिए धन्यवाद।